शुक्रवार दोपहर बाद नीमज कैंट ठानार्शेत्र में नीमज कैंट पुलिस की टीम ने फ्रूट मार्केट, सबजी मंडी के समीब वा अन्य स्थानों पर फेरी लगाकर फल सबजी बेचने वालों को हटाया दरसल नीमज कलेक्टर ने एक आदेश जारी किया था कि सुबह 12 बजे तक ही फल सबजी विकरेता फेरी लगाकर व्यापार व्यवसाय कर सकते हैं उसके बाद शाम 5 बजे से 8 बजे तक उन्हें फेरी लगाकर व्यापार व्यवसाय करने की अनुमती होगी इसके बावजूद भी फेरी वाले दोपैर में भी बाजार में घुमते दिखाई दिये जिस पर नीमज कैन पुलिस ने कारिवाही करते हुए सभी सबजी और फल विक्रेताओं को घर जाने के लिए कहा